वोधी सर्दे मावले में कॉंग्रस निंता राहूल गांदी के मुश्किले नहीं हुई कम MPMA कोट में खारिच की राहूल गांदी की याज का 22 माई को सुनवाई की तोरां कोट में होना होगा पेश राहूल ने पेशी सर्चूट के लिए दाखिल के थी आज कर गरवागोसी महमन सुरिन के सोगाच चववन यूजनाओ का किया शिला नयास और उठगाटन 800 करोड के लागत से पूरी होगी योजना राची में पांच माई को होगा सांसल सांकर्थिक महत्सो का आयूजन उठगाटन कारिकर में कई पड़ी निता होंगी शामिल रवी किशन और मनुछ तीवारी की हो सकते है शामिल करनारिक में बजरन दल को वेंद करने के कोंगरस के घोशना पत्र पर जार्खंड में सियासर जर्माई जार्खंड तरसल सांसल संजय सेट ने कोंगरस पर बोला हमला कहा कोंगरस को न तो भगवान राम और नई भारती सीना पर विश्वास होता है हिमन सुरेन से ललन सिंग की वुलाकात पर जार्खन में राजनिती गर्माई बीजेपी प्रदीश का अध्यक्ष दीपक प्रकाश पर आरजनी ने साधा निशाना कहा दीपक प्रकाश के बयान से साबित होता है कि विपक्ष एक हो रहा है बोगारों में जमशेद पोर पोर्वी के विधायक सर्यू राय ने राजपाल से की राज़े में धारा 356 लागन लागू करने के मांग ता राजपाल को गिर्मंजाले को भीजना चाहिए रेपोर्ट राज में मंत्री कर रहे हैं हमनमाने इने डे में जिला टास्क फोर्व का एक्षन करिदगा इंटरप्राइजेस में टास्क फोर्व का छापा जांच के बाद फ्राक्रिको टास्क फोर्व ने किया सील 3000 से धिक बोरी माईका का पाउड़र सब्त सदर HDMC और खर्म विभागने की कारवाई सेना जमीर घोटाले मामले मीडी कश्चिकन जा कल छवी रंजन से एडी करेगी पूचताच कल दूसरी बार होगी छवी रंजन से पूचताच एडी में छवी रंजन को भीजा समन कॉंग्रिस अलफ संक्यों के विभाग के नौ दिर्वा चित्री अर्मेर मंसूर अंजारे के धनबाद पहुचने पच्जोर दर्स वागत समारों में प्रदेश कॉंग्रिस कारिकारी अधिक्ष शहजादा अनवर भी हुए चामिल कहा अलफ संक्यों को कि प्रदी सरकार कर कि अधिक ने अन्यमित्ता से किया इनकार तस्वीर रिखाये जाने के बाद बोले होगी चांच दूआ के मुखी मंद्रे प्रमूथ सामन के खलाब पतना सिविल कोट में परिवाद दाखिल बिहार के लुगोंगों पर अपतती जनक बयान के बाद क्याज का करता मनिश स्टि disasters ने दाखिल की परिवाद प्रमूथ सामन तने गुवा में अपराद के लिविवार के लिफ बाबा बागशुर की वीहर को लिकर जारी है विभात ईच्प्रताप ज्टाकाव के बाद सिखशामंत्री चंद्धर शेंकर ने दिया बयान कहा जो उन्मात फेलाएगा वो जिल जाएगा लिवान भाब बागशुर पर मंत्री चंद्र शेंकर के बयान से जेग्यों ने किया बचाव कहा बाबा हिंदू राष्ट के बात करते हैं इसलिए आपक्ति है संभिधान में हिंदू राष्ट के परिकल पनावें बागेश्वर पर सिक्षा मंद्री चंद्रे शिकर के बयान का बीजेपे ने किया पलटवार प्रति पक्ष नीता विजस सिन्हा ने कहा बिहार किसी की जागिर नहीं जो रोक देंगे पिंद्री मंद्रे गिर राष्ट सिंह का बड़ा बयान का मंद्र से हटा तो मशीदू से भी हटाएगा लाड़ स्पीकर बिहार में जब योगी जैसा सीम होगा तभी मिले गाने आए सासारा में बीजेपी के पूर्व विदाएक जवार पिसाथ की गिरफतारी का विरो धरना पर बैटे बिहार बीजेपी के अधिक्ष समराच औरी और सांसर छेडी पास्वान राज्य सरकार पर मर्मानी का अरूप लगाया गोवा के सीम प्रमोट सावन के बयान पर आरजडी का प्रड़वार बोले शिवान तिवार पूरे पूरे पुरे पदेश का गोवा के सीम ने किया अपमान गुवा के सीम के बयान पर बिहार में सियासत गर्माई आर जड़ी ने बीजेपी पर बोला हमला बिहारियों के अफमान का लगाया रूप गुवा के सीम ने अफराद के लिए बिहार के यूपी के लोगों को बताया था जेडियों पर वक्ता खाले दनवर ने प्रमोट सावन के बयान के बहारे बीजेपी पर गिया हमला कहा बीजेपी के लोगों को खरीब और मज़ूर पसंद रही इसलिए ऐसे करते हैं बयान पाथिक हैं जहाँ भी रहते हैं वहां के विकास भूमि गहार दिभाते हैं ना कि इस तरफी के अपराद समराट के बाहने जेडियो एमल से दीरच कुमार ने गिरिराद सिंग पर कसा तंज बीजेपी में सीयम पत के लिए सबसे फिट बैठते हैं गिरिराद सिंग कहा समराट कोट में जाती जनगरना पर सुनवाई पूरी हाई कोट ने फैसला रखा सुरक्षित जाती जनगरना पर कलाएगा फैसला चत्रा में दिखाती जरफतार का कैर कोईले से लदे बहन ने बाइक सवार दंपती को मारा टकर मरी और दंपती के मौके पर ही मौत शारी समारों में शामिल होने जा रहा था दंपती जमुई में दो सडंध हाथ से में तीन लोगों के मौत से कंद्रा नवादा बें रूर की चंदर दीप थाने के पास बारातियों से भरी बोले और बेकाब होकर हाथ से कर शुकार एक के मौत यिंग धायल दूसरे हाथ से में दो की मौत तकी जराय के कैंडी गाओं के पास बारात से वापस लोट रही बस पल्टी हादसे में एक शक्स की मौत 20 से ज़दा लोग घायलों में बारा के हालत गंभीर अस्पताल में भरते करवाए गया गुमला के जारी थाने के जरणा गाओं के पास बेकाब हो कर पलट गई हादसे में तीन लोगों के मौत कई लोग घायलों को अस्पताल में करवाए गया भरते पढ़ना सिरी के खाजे काला थाने में लूदी कटरा में मूबाइल के टावर में आग ऑटो गेराच में भी आग के चपेट में आने से काफे नुपसान आग लगने के चलते गारिया चलकर राख हो गए साइब गंज में चटकी जंगल से चुक्ड़ों में मिले मानों अंग कंकाल मानों खोपडी और शरील के अंग मिलने से देशित का माहौल अगर बाड़ी सेवी का खिशो होने के आशू कर बाड़ पुलिस को मिली बड़ी कामियाबी वाहन जाच के दोरान हत्यार तसकर गिरफतार आरुपी सत्यार वरामत सैंपल देने जा रहा था आरुपी सच्छपरा में स्वाड़ व्यबसाई की हतिया स्वाड़ व्यबसाई जैप्रिकास शारे गला रेटकर उतारा गया मौथ की घार बारदात की दोरान घर पर नहीं थे परजल शादी से लोट रहे परजलों को घर में मिला शौप वो गारों में बाइक के लेकर भाग रहे चोर को लोगों ने पकर लिया बाइक मालिक ने चोर की पिटाई करते निर्वस्त प्रके घुमाया मौके पर पहुंचे पुलिस ने अपने कब जैम लिया धायार में बुजर्गे दंपति के पीठ पीठ कर हतियाँ डायन बिया विसाही के शक में आख़ुषिद भिर ने की उतारा मौब धिगार-वुजर्गे दंपति की हतियाँ से लागर में संसली की खगडिया में डूटी के दौरान हुमगाट जवानों की राइफल चोरी अलॉली अंचल कारियाले से चोरी हुई तीन राइफल मामले के जांच परताल में जुदी है पुलिस पश्यम चंपारण के मज़ोरिया में पुलिस को शराब तसकर के खिलाब मिली बड़ी सफलता गश्टी के दोरान 27 का अटन अंग्रिजी शराब जर्त पुलिस को देखकर तसकर हुआ पराइफ खुटी में आग के हवाले किया गया ट्रक बाई को भी किया गया आग के हवाले उठा पूरा ट्रक अग्याद अपराधियों ने गार्यों में लगाई आग जमशेटपूर के स्वान रेखा और खरकाई नदी से अवैद वालू खरनन रोकने के लिए प्रशासन अक्टिव हो चुका है वैद खरनन को रोकने के लिए प्रशासन बारा घाटों को चिनिप क अवैद वालू उठाओ करवाने वालू पर कारवाई की जाएगी बगा आ के राम नगर में शराब के खिलाप का एक्षन पुलिस ने चारता स्कूरों को किया गिरफतार बड़ी मात्रा में शराब का खेब बरामत किया गया है तेरेडी के पर तरो डी हमें शादी समारों मे बवाल खाना नहीं खिलाने को लेकर भीड़े दोपक्ष ने जम कर हुई पत्थर बाजी चार से जादा लोग जखमे पुलिस ने एक युवा को गिरफ्तार किया है प्यटा में वाहन चेकिंगे दौरान नौबत पुर पुलिस को मिली बड़ी कामयाबी पुलिस ने एक ट्रक अंग्रेजी शराब की खिए बरामत की है जब्त शराब की किमत करी 15 लाख रूब के बताई जा रही पुलिस को मिली बड़ी सफलता शेक्पुरा में शारवज ने कुवा पर दबंगो का खब्जा विरूद करने पर की गई एक शक्स के बड़ाई घायल शक्स ने डियम से लगाई लिया के गुहा दूंगा पुलिस बेशो विद्याले में कारेशाला का आई उचंग किया गया है कारेशाला में कई किसानों ने लिया है साक कम पानी में उगने वाली फसल के बारे में जानकारी साथ हाती है परबाद में आजसू नीता हिरालाल महतों के खलाब पुदेशन गिरफ़तारी के मांग को लेकर परिवार करणशन जारी पुलिस ने पुदेशन कारियों के अस्किताल में दरवाया भरती हिरालाल महतों पर पांच लाख रुपे रंगडारी मांगने और मार्कीट कारोप मिलता है तो लडूंगा सांसत का चुना उत्तर बिहार को प्रवांचल से जोड़ने के लिए गंड़क नधी पर करीब उसाड़े 11 किलोमेटर नंबा पुल बनाने की कवाय तेज सड़क परिवन और आश्यर राजमार्ग मंत्राले पतना के सीफ इंजीनियर दें प्रस्तावि प्रेमी का प्रेमीका के पर जिनों ने जिक शादी के सहमती प्रेमी का परिवार कर रहा है विरोट पॉप्सक्र पॉपनाने के जनध кил अलर्मी स्कूल को बंद करने का लटीश तिया गया करनाटा के कैमूर में आयकर विभा की बड़ी कारवाई कॉंग्रेसों मिद्वार के भाई यहां च्छा पिमारी की गई पीड से मिले एक करूर रुपए दिली के जंतर मंतर पर पहलवानों का धर्णा जारी बढ़ाए गई सुरक्षा भारी पुलिस वेल तेना फिल्म अदर केरल स्टोरी के खलाप याज का सुनने से सुप्रिम कोर्ट ने किया इनकार सीज़ाई बोले हर बात पर नहीं हो सकती सीधे सुनवाई ओपरेशन कावेरी के तैथ सुदान से एमधाबाद लोट 150 भारती एमधाबाद हवाई अड़े से बस से पहुंचे राज कोड परिवार से मेल कर भाउट हुए लोग सुदान में फसे 328 भारतीयों को लेकर दिली पहुंचा वाई उस्तिना का विश्यश विवान ओपरेशन कावेरी के तैथ हुई हजार लोग के वतन बापसी विवालिया हो सकती है एर्लाइंस कंपणी गोफर्स्ट आज और कल बुकिंग रद करने पर बीजी सीय ने थमाया नोटीस के इंडर सरकार ने बताया दुर भागे पूर्ण पूरा पैसा वापस ना करने का रोप लगा है पूंबई में एंसीपी में नए अधिक्ष को लेकर मन्थन सूत्र को मताबिक सुपिया सूली को मिल सकती है कमाद प्रफल पटेल वावार ने अभी तक नहीं लिया है फैस्ट करनाटक चुनाव में गुंजा भजरंग तल का मुद्दा पिया मुदी ने आज जाए भजरंग बली से कि शुरवात भाशन की कॉंग्रिस को बताया शांति और विकास का तुष्मा पिया मुदी बोले कॉंग्रस और जेडियस से साफधान रहने के आजशक्ता शाही परिवार के लिए एटियम है करनाटक कॉंग्रस तोड़ना चाहती है बीजेती जोड़े पिया मुदी ने कहा कॉंग्रस कुछ भी करना रज़ने खमर कलेगा कॉंग्रस के एक नेता रेटायर होने वाले नेता के लिए वोट मांग रही है कॉंग्रस प्रियाग राज के उमेश पाल हत्याकान में नया खुलासा एकीस परवरी को ही थी हत्या की कोशिश नए सिस्रीवी में नजर आये शूटर्स उमेश पाल हत्याकान में पुलिस के जांच 30 पुलिस का स्टड़ी में अतीका वाकिल शाम 6 बज़े तक के लिए कोट ने दी है रिमान गुडू मुसलिम के गुवा कनेक्शन को लिकर बड़ा खुलासा अतीक के बीनामी हुटल में ठहरा था गुडू करेली के रहने वाले शक्स का है गुवा में हुटल गुड़ो मुस्लिम की तलाश में दिल्ली पुलिस आमसेट के मामले में भी गुड़ो मुस्लिम की तलाश दिल्ली के शिवर कोटी वाले घर पर नोटिस लगाया गया है ताज़ियबाद में शाइस्ता परविंग के तलाश देश। शाइस्ता को पकरने के लिए लगी पुलिस के दो टीम इसांसर दिनों से फरार चल रही शाइस्ता परविंग। एक टीम दिल्ली मेरे अक्स्पेस वे पर कर रही चकी दूसरे टीम एस्टन पेरिफरल एक्स्पेस वे पर तलाश कर रही है दिल्ली पुलिस कंट्रोल रूम को फोन पर सूचना विले प्रियाग राज में नैनी संट्रल जेल में बढ़ी अतीक के बेटे के अली के निगरानी जेल में अली और उसके गुरगे पर पहने नजर सैनी संट्रल जेल में बंध है अतीक माफिया का बेटा अली गेंग्स्टर के मददगारों पर एक्शन दिल्ली और हर्याणा में चाप विमारी गेंग्स्टर नंदू उरुफ के सहयोग्यों के 20 से जादा थिकानों पर सर्च आपरेशन पहार से लेकर मैदान ता के बिगड़ा मौसम दिल्ली अंसियार में जमकर बरसे बादर कई लाकों में सोरधार बारिश दिली ससठे गाजियाबाद में बारिश के वज़े से हादसा सडक पर भरा पानी खोले नाले में हीरे दो लोग CCTV में कैद हुआ हादसा अई महिने में पहाडों पर बर्फ बारी ने किया हीरान उत्राकर में कैजगा बारी और रुद्रफ राग में दिसमबर जैसे बर्फ बारी कई जगड़ा पर जमी बर्फ की मूटी परत तापमान में आई घीरावच बारिश और बर्फ बारी का चारधाम यात्रा पर भी पड़ा असर लगातार बर्फ बारी के चलते के दारनाथ यात्रा रोकी गए शुर्धानों को सुर्ख्षित जगहों पर रहने को कहा के किदार धाम में बर्फ बारी से बिगड़े हालात बर्फ गरने से कई टेंट शतिक रस्त दो से धाई फिट तक घिर चुकी है बर्फ केदारधा में मौसम बिगरने से शर्दालों परिशान बर्फ बारी के बीच कतार में लगे लोग तापमान में गिरावर्थ से बड़ी परिशान अर्दवार में भी बारिश का दोर जारी कुछ घंटे बारिश रुखने के बाद बारिश फिर से शुरूर तापमान में आई गिरा वज़ी तो जबो कश्मीर के अनतनाग में आफट के बारिश रिहाशे इलाके में पानी तीज़ आसपास के इलाके में लोगों को हटाया गया है हिमाचल की कुल्लों में ताजा बरफ बारी चारो तरफ नज़राई बर्फ की सफेद चादर यूपे के बलंद शहर में जबरदस वोलाब रिष्टी मक्का समित के फसनों को भारे नुपसान किसानों के चेहरे पर चिंता की लखी रही आंद्र प्रदेश के श्री का कुल्लम में बड़ा हादसा चंद सेखने में गिरा भारी भरकम पुल एक फेलर पुल की चापेटने आया अहमदबाद में आइसक्रीम फ्रक्री में लगी भीशना करी मश्रकत के बाद आख को बुझाए गया प्यार के बगहा में लगी भीशना काई घर जलकर राख बनाने के दौरान खाना बनाने के दौरान हादसा हुआ यूपी के देवरिया में दरवनाख हादसा साड़क के किनारे खड़े टैंकर से ठकराई तीज रफटार गाड़ी दो लोगों के मौत यूपी के सब्ना में भीशन साड़क हादसा मेहर में अन्हेत रुथुकर पलटी बारातियों से भरी बस की एक मासों के बाउट 24 से जादा लोगों के आलत गंप ही चदरगुर में घर में घुसकर चात्रों ने की करोड़ों की लूट घर में मौझूद लोगों को बंदग बना कर किया वारदात को अंजान दिया पुलिस ने चायर अरुप्लियों को दबोचे गतला में टोल प्लाजा पर बदमाशों ने मचाया उत्वाद दस से जादा बदमाशों ने वाहन में की तोड़फोर करवचारियों ने भाग कर बचाई जान यूपी के शामले में पकड़े गई तमंचा फ्रक्री निगाय चुरा में इस्तिमाल किये गए के लिए तैयार किये जा रहे थे अवैड तमंचे मांदा में अवय तमंचा फैक्रे पर पुलिस ने मारा चापा फैक्रे चला रहे परिवार कुपिया गिरफतार तमंचे राइफल और कार्थुस बरामत किया वरानसी के होटल में शादी समारों के दोरान हर्च फाइरिंग डांस कर रही योचियों पर बरसाए नोट वारल वीडियो के जाच कर रही है पुलिस प्रोलिडा में टॉर्नेडो ने मचाई भीश और तबाही कार सावारने कैमरों में रेकॉर्ड के तस्मीर है अमेरिका के मिसी सिप्पी में भीश बार का कहर हर तरफ बार का पानी ही भरा है लोगमोश के लिए तीहिती आइलेंड में बार ने मचाया कहर बार के बाद पानी में तरते नज़र आई का रहा